टॉपिक है अप वाह तंत्र, अप वाह तंत्र के बारे में थोड़ा सा डेटेल में थोड़ा सा सद्धांतिक पक्षों को भी देखेंगे ठीक है और धारनाय क्या क्या है इसमें उनको भी देखेंगे और इसके साथ-साथ हम लोग चर्चा करेंगे देश की सभी नदियों के बारे में कि किस तरीके से हमारे यहां पे जो सिं इनके बारे में एक डिटेल अध्यन करने जा रहा है हमें तो सबसे पहले आप वाह तंद्री के अंतरगत थाल वेक से धानत को समझते हैं थाल वेक क्या है ठीक है यहाँ पर चार चित्र में बनाऊंगा इनको क्रम से आप बनाते चले जाए सबसे नमबर एक किसी नदी का थाल वेक क्या होता है मालिजे यह आपका परवत सिखर है ठीक है इस परवत सिखर से नदी यहाँ से उद्गमित होती है यहाँ एक ग्लेसियर है वो ग्लेसियर इस नदी के जल का सोर्स है और यहाँ से एक नदी उद्गमित होती है और मैदानी छेत में प्रवेश करके समुद्र में जा करके जलगी राती है ठीक है तो जब नदी इस छेतर से निकलती है तो यहाँ एक घाटी का निर्मार करती है वी अकार की घाटी का निर्मार करती है आप देख रहें यह आकरती कैसी बन रही है वी आकार की बन रही है है ना ये वी आकार की घाटी है अब ये सब चीजे हम लोग बाद में देखेंगे कि नदियों दोरा किस प्रकार की आकरती बनाई जाती है हीमानी दोरा किस तरीके की आकरतिया बनाई जाती है वो सब अभी चर्चा जब next lecture आएगा specific उस पर देखेंगे लेकिन यहाँ पर मैं ये समझाना चाहरा हूँ कि जब कोई नदि अपने उद्गम छेस से निकल करके अपने मुहाने तक पहुंचती है तो वो लंबवत काट करती है लंबवत कटाओ करती है माली ये अधारतल है अधारतल अधारतल वोई है जो समुद्र का अधारतल होता है जहाँ पर समुद्र का जल की सतह होती है वोई अधारतल मान सकते हैं नदी अपने आपको यदि मैदानी छेतर में बह रही है तो अपनी घाटी को तब तक काटती है जब तक अपने अधारतल से ना मिल जाए ठीक है अधार तल के पहुंचने तक नदी घाटी को काटती हुई जाती है ठीक है अब अधार तल आपका मालिजे ये रहा नदी इस तरीके से इसको काटती जाएगी धीरे धीरे जैसे जैसे अपने मुहाने में पहुंचेगी काटते काटते अपने जल में मिल ज ठीक है इसको बोलते हैं थाल बेख थाल बेख नमबर एक नमबर बी दूसरा डाइग्राम बनाते हैं दूसरा डाइग्राम बस इसी को है कि नदी यह लंबवद अपर्दन करती माली यह नदी यहां से बह रही है और यहां से यह अधार तल है तो नदी क्या करेगी लंबवद अपर्दन करेगी नदी का अपर्दन नीचे की तरफ ठीक है यह अपर्दन करती है बहाव की रिशा यह है आपकी नदी का और नदी के थालवे गिये है नदी का फालवे गिये यह आपको कैसी नदी लग रही है यह नदी की युवा वस्था है यह नदी की युवा वस्था है जब यहां से नदी निकलती है शुरुवात में माली यह कोई नदी अभी एक नया ग्लेसियर है उस नया ग्लेसियर से कोई नदी निकल रही है तो सुरुवात में क्या होगा दिरे दिरे अपनी घाटी के निर्मार करेगी दिरे दिरे उस छेतर को काटेगी तो नदी जब अपनी युव अवस्था में होती है तो अधारतल जो उसका अधारतल होता है यानि समुद्र का जो जलिस्तर है ठीक है उसमें घाटी को अधिक्तम कार्टी है अधिक्तम काफी उचाई में ये युवा वस्था को प्रदर्शित करता है युवा अवस्था नदी की युवा वस्था है इसके बाद काफी समय से दि कोई नदी बह रही है काफी समय हो गया उसे तो उसका थालविक कैसा होगा कि यह नदी की ब्रद्धा वस्था है जब नदी ब्रद्ध हो जाती है ब्रद्धा वस्था में उसका थालविक संतल संतल प्राय ही हो जाता है लगबग संतल प्राय ठीक है यह नदी का थालविक है पर्दन करते करते अभी क्या करेगी अगली अवस्था में बिल्कुल सम्तन हो जाएगी अपर्दन उसने अपनी घाटी का अधार तल के बराबर अपर्दन कर लिया यह दिखाता है नदी की अवस्था को एक समय ऐसा आएगा कि नदी विल्कुल अपने संप्राई मैदान की तरह बहने लगा नदी का यहाँ पर थालवेक का अंत हो जाता है नदी के थालवेक का अंत यहाँ से थालवेक का अंत हो जाएगा थालवेक का अंत ठीक है तो ये एक संप्राय मैदान की तरह सीधी रेखा दिख रहा है सीधी रेखा रेखा या संप्राय मैदान ठीक है ये एक तरीके से मानिये की नदी का सबसे अंतिम चरण होता है जब अपनी पूरे घाटी छेतर को काट डालती कटाव कर देती है ठीक है ये बात समझ में आ रही है पूरी यहां से कोई नदी निकली अपने घाटी को काटते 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 एक अवस्था ये पहुँच गई ठीक है इस अवस्था में घाटी से जब नदी निकली थी तो घाटी को काटने की असीम संभावना है कार्टे कार्टे इस सिस्तर प्याई फिर इस सिस्तर प्याई और संप्राय मैदान में तब्दील हो गई ठीक है तो थालवेक के बारे में लिखे थालवेक क्या है किसी नदी के उधिगम से मुहाने तक किसी नदी के उधिगम से मुहाने तक घाटी के लंबवत काट को उधिगम से मुहाने तक उधिगम ये है मुहाना ये है जब समुद्र पे मिलती है तो मुहाना कहलाता है जब जहां से निकलती है वो उधिगम कहलाता है उद्गम से मुहाने तक नदी घाटी के लंबवत काट को थालवेक कहते हैं ये चार चित्र मैंने आपको बताए आपने बना लिए होंगे आगे लिखे चित्र में नदी के बिभिन थालवेक को दरसाया गया है जब नदी अपने अपर्दन के अंतिम चरड में पहुंचती है तो तो थालवेक के सीधी रेखा द्वारा प्रदर्शित होता है थालवेक के सीधी रेखा द्वारा प्रदर्शित होता है यह आकरती बिहीन मैदान यह आकरती बिहीन मैदान अंतिमोस्ता की बात कर रहे हैं यह आकरती बिहीन मैदान संप्राय मैदान कहलाता है संप्राय मैदान कहलाता है ठिक कोई डाउट हो पूछिए आगे लिखे इसी में यहां पर क्या आकरती है ठीक है एक तरीके से एक मैदानी छेतरी ही तो है नदी ने अपने आपको पूरे अधारतल के बराबर कर लिया ठीक है तो यह मैदानी छेतर को संप्राय मैदान कहते है सर यहां पर नदी तो है तो आक्रति विहीन मेरे कहने का तातपर बस इतना सा है कि ये पूरे मैदान के जैसा मैदान है वैसा ही दिख रही है एक नदी होती है उसका एक बहा होता है उपर से आ रही है नीचे संभावन आए हैं कि धीरे धीरे इस घाटी को काटती चली जाए ठीक है नदी ही मैदान की तरह दिखने लग जाए तो क्या हुआ जो नदी की एक आकरती है नदी का जो थालवेग है वो समाप्त हो गया इसलिए इसे आकरती भी इनका जा रहा है ठीक है जो वास्तवी की ये चित्रा होना चाहिए यहां पर क्या है क्या नहीं है न हाँ हाँ बिल्कुल जल की उपस्तिती का भाव ग्लेशियर ही नहीं हो दिरे दिरे बहुं सारी नदी ऐसे की सरसोती नदी कभी बैठती थी लेकिन आज नहीं है तेकंदी आए अर नदी आए गघर नदी एक थेज़ा धिरे दिरे वह भी लुक्त प्राइव हो रही हरिएं अधिया शिन्द्वार्टि सब्बता के टाइमि प्रेट परेंका नाम था नदी भी लुक्त प्राइम हो सकती है क्यों नहीं हो सकती और इतने से कोई दिक्कत हो तो बताईए आगे लिखे थालवेक के इस बिशलेशन से हम पाते हैं की नदी बर्तमान में अपने निमन अवस्थाओं से गुजरती है निमन अवस्थाओं से गुजरती है युवावस्था मध्यावस्था प्राड़ावस्था इत्यादी युवावस्था मध्यावस्था प्राड़ावस्था इत्यादी ठीक है तो यह बात ही एक थोड़ा समझाना चाहरा था थालवेक का सिद्धान ठीक है मैं मानता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा अब नेक्स टॉपिक को हम यहां से कंटिन्यू करते हैं नेक्स टॉपिक है आपका